अगर दान के हूं वह गड़की से अलग हट करके यह बगवानी फसल अगर ले तो इसमें लाभी लाभ है नुक्सान कहीं नहीं है ज़्याधा तर मिलते हैं वहाँ किसान इसी पर निर्भर भी होते हैं लेकिन इस तरह की खेती हमारे बिहार में मिलेगा ऐसा हम लोग कभी कलपना भी नहीं किये थे और आज मैच बिहार के सारन जिले के आपको खैरा परखंड में हम मौझूद हैं जहाँ पर खेती जो है यहाँ पर काफी ज्यादा यहाँ पर मुश्रमी की खेती की गई है और इसे देखर के काफी हर रहा है कि हम लोग की जो मिटी है वो इस सबों के लिए भी है यह सावित कर लोगों की पेड़ना भी बन रहा है कि आपकी मिटी जो है इस पर सेव और मश्रमी जैसे भी फल भी यहां पर उप जाए जा सकते हैं और इसी को लेकर कि मैं यहां पुछा हूं और आप देख सकते हैं कि हमारे पीछे जो है यह पौधा जो है आप इसमें मुस्मी लटका और कैसी यह जो इस पर निर्भर हुएं कहां से इसकी सिक्षा दिक्षा इनको मिली तमाम सीजी की जनकारी में हम अपने जो किसान भाई हैं उनसे मैं आज जानूंगे सर आपका शुब नाम क्या हुआ सर मेरा नाम नदुदेश्वर गिरी है आज जी सर आपको सारे लब को बहुत बहुत स्वागत है सर सर बताएं सर कि यह जो है आप मौश्रमी की खेती जो यहां पर आपने क्या कहां से इसको प्रेंडना मिली सर आपको इसको प्रेंडना मिली हम नवाट के तरफ से एक में ट्रेनिंग में गए हुए थे सवार सवार में कृशी विश्वी डियाल तो इसके बाद में हम यहां आकर कि अपना पले मिटी के हम चेक करवाए, कृषि भी चैन्द के अंदर माजी के दौरा मिटी जाश करवाए, अपना पीएच ओगरेश चेक करवाए, तो पीएच भी हमड़ा सही था, साथ से आठ के बीच में हमड़ा पीएच था, इसके बाद में इसके मौसमी का पौधा लगाने का विचार बनाए पौधा यहां तो उपलब्ध नहीं हो पाया क्योंकि पौधा यहां भी पूछते थे नर्शरी में लोकल नर्शरी में हम जैसे क्रिष्णा नर्शरी गोकुल नर्शरी हाजिपूर में तो काफी महंगा रेट बता रहे लोग तो हम अपना बहुत जगे घुमने के बाद बनारश से पौधा हम उपलब्ध हुआ और उहां से पौधा मंगवाए और 2016 नौवंबर में हम 500 पौधा लगाए हाफ फेकर जमीन में जिसमें 120 पेर अभी तक बचा हुआ है 30 पेर हमारा नुक्सान हो गया है और इसमें हम सलाना इंकम 65 से लेकर 75 जार रुपया तक मौसमी से शिर्फ अपना इंकम करते हैं यह सबसे जरूरी है कि मिस्रित खेती करना मिस्रित खेती इसमें हम गजंद्र ओल आउला वेगरा काई फसल लेते हैं कोई भी किसान अगर मौसमी की खेती करता है तो उसके लिए आपको पर शहर जो है वहां पर किसान जो है धर्णा पर दसन करते थे हैं और उसमें सर इस तरह से आप जो है इंकम कर ले रहे हैं या इस तरह से जो है जहां लेकर के आप इसको देखिए हमत तो करनी होगी समझे ना जैसे कहते हैं लोग कि हमत मर्द मदद खुदा तो यह आपको हमत तो दिखाना होगा क्योंकि मिर्जित आज की मांग है मिजित करा फसा हम इसमें मूंग भी लगा वह वह गजन रोल भी है अम्रूद हे आउला भी करने से अगर में नुक्सान होता है दूसरें आपको लाप देगा ही देगा मोशमी को लेकर के यहाँ पर हमने बात करें कि जो मोशमी को खेती आपने किया जीता बाडिक सापने उठाया जो यहाँ पर फसल नहीं होता है और यह भी उत्राखंड या जम्मो कश्मीर वगड़े में यह हम बहुत जारा सब जगे ट्रेनिंग किये हल्दवानी उत्राखंड सब जगे जाकर के ट्रेनिंग करने के बाद में हम अपना अनुभाव से अपना यह किये कि सब जगे जब यह हो सकता है इसका हम देखे कि वहाँ से हमको ट्रेनिंग में गयात हुआ कि इसका 45 degree Celsius तक अगर हाट का ये temperature सा सकता है और निवंतम इसका 4 degree Celsius से कम नहीं हो तो अपने ये आराम से ये उत्पादन हो सकता है तो इसलिए हम अपना मन बनाए कि हम यूनिक कुछ करके अलग कुछ करके दिखाएं कि ऐसा हो हम अच्छा करें ताकि और लोगों को भरसा जीत है यह सूच करके हमने मौसमी का बाग लगाया हम और इसमें सफल हुए और क्या फसले हैं जो कि आपनों यहां पर बिहार में नहीं पाय जाते हैं लेकिन उसको भी लेकर करके आप सूध कर रहे होंगे या फिर लाने का सपना दिख रहे होंगे सर अभी हम इसमें यह सब्सक्राइब कर रहे हैं अंजीर की भी खेती कर रहे हैं हम लोगा गुरूप है और हम एक फार्मर प्रोडूसर कंपनी बनाए हुए हैं जिसके अंदर में लगवक 500 किसान जूरे हुए हैं हमसे मिल करके बहुत सारे किसान हमसे पौधा लेजा करके सब मौसमी का भी लब्द नहीं है कोई भी इसमें सबसीडी नहीं लिए हैं खुद अपने पैसे से लगाये हुए हैं सरकार से हमको को किसमें कोई भी साहता नहीं मिली आम लोगों के लिए सरक्या संदेश देंगे ताकि लोग और भी ज्यादा आपशेर सब्सक्राइब कर कर के नए नहीं प पास उपलब्द है और इस अगर नहीं भी होंगे तो उनको हम उपलब्द करवाएंगे दूसरी बात उनको फुरी में अपना प्रसिक्षन देंगे जो भी उनको जनकारी चाहिए हमसे कर सकते हैं हमारे कॉंटेक्ट नमर है 910-968896 आप यानि कि आप इसका जो मुश्रमी का खेती या और भी एपल का खेती है विस्तार आप्त करने चाहिए बिहार में भी आप पूरी तरह से जम्मू कश्मीर और उत्रागंड किसान भाई के लिए जी यह चाहते हैं कि किसानों के यह कैस क्रॉप यह हो जाए और कैस क्रॉप हो तो कोई भी किसान भूखा नहीं मरे अगर धान के हूँ वगड़के से अलग हट करके यह बगवानी फसल अगर ले तो इसमें लाभी लाभ है नुक्सान कहीं नहीं है बहुत बहुत द्रवार कि आप देख सकते हैं कि मौसमी को ले करके जो यहाँ पर जो इन्हों ने ख्यती किया और इतना बड़ा सुन्दर बाग विचर आपने देख सकते हैं कि लगाए हुए है और जिससे एक यह कहा जाए कि यह सूद उन्होंने किया था और सूद शफलत आप उन्होंने मिली और आज इसका नतीजा है कि आज इस उम्र में भी इन्होंने आज लाखों रुपिया का इंकम इस मौसमी से कर रहे हैं जब कि इनके लिए एक प्रश्रिक्षन था कि यह होगा या नहीं होगा लेकिन इन्होंने कर दिखाया था और आज इनका सपना है कि म खेती में अपना इवा भविशा समारे इसके लिए उन्हें पूरी तर से सहीयों करने की बात भी कही है चप्रा से प्रभास रंजन